दोस्तों क्या आपने का भी वाइट याने की सफेद जिराब देखा है ये सफेद जिराब को पहली बार नोर्थ इस्टेन केनिया में पाया गया था जिसे एक फोरेश टीम ने ढूंड लिकाला था ये जिराब बाकियों से अलग होने के बज़े से खुद भी अकेले रहते हैं जिसका कारण है बाकी जिराब अपने नजदिक आने नहीं देते ये वाइट जिराब और बेबी जिराब जो की तीन साल पहले केनिया के जंगलों में पाये गये थे लेकिन कुछ बुड़े लोगों ने याने की हंटर्स ने इनका सिकार किया जिसकी वज़े से अब एक भी वाइट याने की सभेद जिराब नहीं है पता नहीं ये लोग ऐसा क्यों करते हैं दोस्तों ऐसे लोगों के बारे में आप क्या सुनते हैं कमेंट में जरूर एक और ऐसे इंट्रेस्टिंग और नोलेजवल वीडियो तेखने के लिए चनल तो अभी सब्सक्राइब कीजिए